Hi viewers, welcome back to my channel. Friends, ये देखिए आज हम सीखेंगे ये बहुत ही सुंदर सा knitting पैटर्न। इस डिज़ाइन को आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं। लेडीज़ cardigan में, लेडीज़ jacket में, gents half sweater, full sweater में, बच्चों के sweater में, कैप में अप्लाई कर सकते हैं। तो देखिए फ्रंट साइड से ये इस तरह से दिखता है और बैक साइड से ये इस तरह से दिखता है। तो इस डिज़ाइन को बनाने के लिए जो स्टिच चाहिए होंगे वो थ्री के मल्टीपल से होंगे, प्लस टू फंदे एक्स्ट्रा होंगे और ये जो डिज़ाइन है टोटल फोर रो का डिज़ाइन है।
And friends, if you want to learn this pattern in English language, then please subscribe my another English channel and link is in description box. Please go on and click on the channel and don't forget to like, share and subscribe my another channel for more videos. So let's start.
ये देखिए मैंने यहाँ पर सेवनटीन फंदे लिए हैं, फिफ्टीन फंदे थ्री के मल्टीपल से लिए हैं, प्लस टू फंदे एक्स्ट्रा लिए हैं एस स्टिच के लिए और अभी तक मैंने इसकी कोई भी रो नहीं निकाली है। आप जो भी चाहें वो बॉर्डर बना सकते हैं। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। ये इसकी फर्स्ट रो है और राइट साइड है। ये देखिए एस स्टिच बुन कर लेंगे और इस सारी रो को सीधे सीधे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट कर लेंगे। फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई है, सेकंड रो है रॉन्ग साइड। एस स्टिच स्लिप करेंगे, धागा पीछे करेंगे और इस सारी रो को भी सीधे सीधे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट करेंगे। एस स्टिच उल्टा बना लेंगे। सेकंड रो कंप्लीट हो गई है, थर्ड रो है राइट साइड। एस स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। तो देखिए तीन फंदों से तीन फंदे बनाएंगे, बैक लूप से तीन फंदे एक साथ लेंगे और तीन फंदों से तीन फंदे बनाएंगे। एक बार इसे सीधा बुनेंगे, वन, जाई डालेंगे, टू, फिर से सीधा बनाएंगे, थ्री, स्लिप करेंगे। ये देखिए यहाँ पर हमने तीन फंदों से तीन फंदे बनाए हैं, काउंट करेंगे वन टू थ्री, फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे। तो देखिए तीन फंदों से तीन फंदे बनाएंगे, बैक लूप से तीन फंदे एक साथ लेंगे, एक बार सीधा बुनेंगे, वन, जाई डालेंगे, टू, फिर से सीधा बनाएंगे, थ्री, ड्रॉप करेंगे, फिर से बैक लूप से तीन फंदों से तीन फंदे बनाएंगे, सीधा बुनेंगे, वन, जाई डालेंगे, टू, सीधा बनाएंगे, थ्री, फिर से बैक लूप से तीन फंदों से तीन फंदे बनाएंगे, बैक लूप से सीधा बुनेंगे, वन, जाई डालेंगे, टू, सीधा बुनेंगे, थ्री, फिर से बैक लूप से तीन फंदों से तीन फंदे बनाएंगे, सीधा बुनेंगे, वन, जाई डालेंगे, टू, फिर से सीधा बुनेंगे, थ्री। ये देखिए एज इट इज सीधा बना लेंगे। थर्ड रो कंप्लीट हो गई है, फोर्थ रो है और रॉन्ग साइड है, एज इट इज स्लिप करेंगे, एक फंदा उल्टा बना लेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, एक फंदा उल्टा। अब पहले हम सेकंड फंदा उल्टा बुनेंगे, फिर हम फर्स्ट फंदा उल्टा बना लेंगे। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया। इसमें हमने एक फंदा उल्टा बनाया, फिर हमने सेकंड फंदा उल्टा बुना, उसके बाद फर्स्ट फंदा उल्टा बनाया है। फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे तो देखिए एक फंदा उल्टा बुन लेंगे, पहले सेकंड फंदा उल्टा, फिर फर्स्ट फंदा उल्टा बना लेंगे, फिर से एक फंदा उल्टा, पहले सेकंड फंदा उल्टा, फिर फर्स्ट फंदा उल्टा बनाएंगे।
फिर से एक फंदा उल्टा, पहले सेकंड फंदा उल्टा बनाएंगे, फिर फर्स्ट फंदा उल्टा बना लेंगे। अब लास्ट में तीन फंदे हैं, एक फंदा उल्टा, ये देखिए दो फंदे उल्टे, स्टिच उल्टा बना लेंगे। फोर्थ रो कंप्लीट हो गई है, ये देखिए, और हमारा पैटर्न भी कंप्लीट हो गया है। फिर से हम इसे फर्स्ट रो से स्टार्ट करेंगे। तो देखिए फर्स्ट रो राइट साइड ऐसे स्लिप करेंगे और इस सारी रो को सीधे सीधे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए फिर से हमारा पैटर्न फर्स्ट रो से स्टार्ट हो गया है। ऐसे ही बार बार इसकी वन टू फोर और रिपीट करते जाएंगे और ये पैटर्न बनकर इस तरह से दिखने लगेगा। इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड आप भी इसे बनाइए और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कीजिए। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलें। तो मिलते हैं ऐसी ही और नई नई वीडियो के साथ। Till then bye bye friend.